Salaar Part 1 Ceasefire ने छह दिन में ही 500 करोड़ के क्लब में एंट्री ले ली और हजार करोड़ दूर नहीं है। लेकिन Salaar Part 1 Ceasefire film है कैसी? ये एक डार्क फिल्म है, जैसे केजीएफ पार्ट 1 और केजीएफ पार्ट 2 था। ये prashanth neel की विशेषता है। उनकी फिल्में नाटकीय और रहस्य से भरी होती हैं। लेकिन prabhas की नई फिल्म डार्क है और ये जोनर उन्होंने पहली बार अटेम्प्ट किया है। ये सबको अचंभित करता है। वास्तव में prashanth neel और उनके प्रशंसकों को ऐसी ही फिल्में खूब पसंद है।
Salaar एक एक्शन से भरपूर फिल्म है। prashanth neel द्वारा निर्देशित और prabhas की मुख्य भूमिका वाली इस फिल्म ने अपनी इंटेंस कहानी, गतिशील प्रदर्शन और प्रभावशाली तकनीकी तत्व से प्रशंसा अर्जित कर रही है। Salaar की सबसे खास विशेषताओं में से एक इसकी रोचक कथा है। फिल्म एक सम्मोहक कहानी बुनती है, जिसकी कहानी में कई लेयर्स हैं।
एक्शन, सस्पेंस और इमोशन से भरपूर ये अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट्स के साथ दर्शकों को अपनी सीटों से बांधे रखता है। पटकथा को सावधानीपूर्वक तैयार किया गया है, जिससे एक संतुलित गति सुनिश्चित होती है जो पूरी फिल्म में सस्पेंस बनाए रखती है। Salaar Part 1 Ceasefire का कथानक काफी हद तक उग्राम जैसा है, जो prashanth neel की 2014 में निर्देशित पहली फिल्म है। दोनों फिल्में हाई टेस्टोस्टेरोन वाले बाहुबलियों और उनकी महिला किरदारों द्वारा शासित एक अलग काल्पनिक साम्राज्य के भीतर गृह युद्ध दिखाती हैं। और अब Salaar के साथ prashanth neel के प्रशंसक prabhas के साथ जुड़कर वही प्राप्त करेंगे जो वे चाहते हैं, हीरोइज्म, एक्शन और स्वैग। फिल्म Salaar की अभूतपूर्व सफलता को लेकर जो उत्साह था, उसका श्रेय कई कारकों को दिया जा सकता है, जिन्होंने सामूहिक रूप से इसे एक ब्लॉकबस्टर में बदल दिया। दूरदर्शी prashanth neel द्वारा निर्देशित, करिश्माई prabhas द्वारा अभिनीत इस फिल्म में प्रतिभाशाली श्रुति हासन, अनुभवी जगपति बाबू और बहुमुखी प्रकाश राज सहित कई सितारों की टोली है। हालाँकि फिल्म में ये सभी बहु प्रतिभाशाली कलाकार हैं, लेकिन जिस एक अभिनेता की सर्वसम्मत प्रशंसा हो रही है वह हैं पृथ्वीराज सुकुमारन।
फिल्म में वरदराज मन्नार का उनका मनोरम चित्रण बहुत ही रोचक और नाटकीय है। कलाकारों के इस पावर हाउस टीम ने तुरंत दर्शकों का ध्यान आकर्षित किया, जिससे रिलीज से पहले असाधारण सिनेमाएं अनुभव होने का एहसास हुआ। इन अनुभवी अभिनेताओं के बीच की केमिस्ट्री और गतिशीलता ने एक ऐसी फिल्म का वादा किया जो एक विशिष्ट व्यावसायिक मनोरंजन की सीमाओं को पार कर गई। Salaar की भारी कमाई के पीछे प्राथमिक कारणों में से एक निस्संदेह prashanth neel का निर्देशक है। पहले बेहद सफल केजीएफ चैप्टर वन और केजीएफ चैप्टर टू का निर्देशन करने के बाद नील ने पहले ही खुद को एक असाधारण विजुअल क्वालिटी के साथ एक मास्टर स्टोरी टेलर के रूप में स्थापित किया। केजीएफ फ्रेंचाइजी की सफलता ने उनके अगले प्रोजेक्ट के लिए जिज्ञासा पैदा की, जिससे Salaar को लेकर उम्मीदें बढ़ गईं। prabhas, जिन्होंने बाहुबली की दो फिल्मों से अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की, ने Salaar में आकर्षण की एक और परत जोड़ दी। प्रत्याशा केवल फिल्म को लेकर ही नहीं थी, बल्कि prashanth neel के निर्देशन में prabhas को एक नई और दिलचस्प भूमिका में देखने को लेकर भी थी। Salaar के प्रचार अभियान ने इसकी असाधारण कमाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। निर्माताओं ने रणनीतिक रूप से टीजर, ट्रेलर और प्रचार कार्यक्रम जारी किए, जिन्होंने दर्शकों का उत्साह बना के रखा। इससे फिल्म की भव्यता को प्रदर्शित किया, जिससे थिएटर में सिनेमा देखने वालों में हलचल पैदा हुई, जो सही मायने में box office collections में तब्दील हुई। इसके अतिरिक्त Salaar की मनोरंजक कहानी, जो रिलीज से पहले के चरण के दौरान गोपनीयता में डूबी हुई थी, सिने प्रेमियों के बीच चर्चा का विषय बन गई। prashanth neel की कहानी कहने की क्षमता और रहस्यमय कथा के संयोजन ने साजिश और जिज्ञासा की भावना पैदा की, जिसने लोगों को सिनेमाघरों तक ले आया। संक्षेप में, Salaar की सफलता शानदार निर्देशन, दमदार कलाकार, रणनीतिक विपणन और एक कहानी की परिणति है जिसने दर्शकों की रुचि को बढ़ाया। फिल्म न केवल खरी उतरी, बल्कि अपने रिलीज पूर्व प्रचार द्वारा निर्धारित अपेक्षाओं को पार कर गई और prashanth neel ने निर्देशक और लेखक के रूप में अपनी जगह मजबूत की। हालांकि Salaar को आउट एंड आउट prabhas की फिल्म कह सकते हैं, लेकिन prabhas ने, सारे कलाकारों ने और सारे टेक्नीशियंस ने अपने कैप्टन ऑफ द शिप का पूरा साथ दिया और इसीलिए Salaar एक भव्य फिल्म भी बनी और भव्य कमाई भी कर पाई।